और कथावाचक अनिरुधा चार्य ने भगवान शिव और भगवान कृष्ण पर दिये अपने विवादास्पद बयान पर पूरे संत समाद से माफी मांग ली है अनिरुधा चार्य ने बयान जारी करते हुए ये कहा कि उनकी वाणी से भगवान शिव के लिए कोई ऐसी बात नहीं कही गई फिर भी यदि किसी संत का दिल दुखा है तो उसके लिए वो श्री चरणों में से रख कर करोणों बार माफी मांग दे और यदि मेरी वाणी से किसी का दिल दुखा है मेरे संतों का दिल दुखा है संतों का दिल दुखना मतलब भगवान का दिल दुखना संत भगवान का ही पर्याय है तो मैं सभी संतों से ये दास अनिरुद्ध आप सभी संतों के स्रीचरणों में अपना मस्तख रखकर करोणों करोण बार छमा प्राठना करता हूँ और भगवान शिव और भगवान कृष्ण पर दिये विवादास्पत बयान को लेकर पूरा संत समाज अनरुद्ध आचार्य से नाराज है और जहां जगतगुरु परमहंस आचार्य ने बयान को शास्त्री और मर्यादित बताये तो वहीं संत दिवाकरा आचार्य जी महराज अनरुद्ध आचार्य पर धर्म को जवसाय बनाने कारूप लगा है मैं उनको यहीं सुझाओ दूँगा कि थोड़ा सा अपना ध्यन बढ़ाएं और यह दुर्भाग्य है कि जो सास्त्री परमपरा को बीना पढ़े मनमुखी ढंक से जो लोग धर्म परचार कर रहे हैं इस अल्प ग्यानी है निरुद्ध आचार्य ऐसे काल नेमी जो धर्म का व्यवसाय बना कर रख दिये हैं जिनको सास्त्रों का वेदों का उपनिस्दों का कोई ग्यान नहीं है आप इनसे पूछेंगे कितने सास्त्रों होते हैं कितने पुरान होते हैं तो वह भी यह असपर प्रिकरते हैं यहां कदा पे भी श्विकारिया नहीं किया जाएगा लेकिन यहां की सडकों के गड्डे देखकर लगता है कि यह आदम युग में बनी हुई सडके हैं राइसेन के हाल सडक बदहाल सिसकती हुई सडके सोते हुए जिम्मेदार लोगों की आह विभाग लापरवाः बस इसी एहसास की परियाएं हैं राइसेन की सडके कुछ सडके तो ऐसी मिलेंगी जो सडक के नाम पर ही धबा हैं यानी सडक खोच के दिखाओ जैसा मामना होता है राइसेन जिले में सडक के गड्डे कुछ साल पहले 6 लोगों की ने काल बन गए थे लेकिन मजाल हैं जम्मेदारों के कान पर जूरेंगी हो सरकार लाग सकती बरत ले लेकिन सिस्टम में मौजूद लोगों से गड्डे भरवाना मुश्किल ही नहीं नामुम्किन है बढ़ा तो इसमें गड्डों के लिए काम होना चाहिए इसमें बन होना चाहिए किस्ताहाल सडकें बड़े-बड़े गड्डे दुपईया वहाँद चालकों के लिए तो नरक सरीखे हो चले हैं आए दिन होने वाले हाथसों के बाद भी जम्मेदार गंभीर नहीं देख लीजिए, सुन लीजिए, समझ लीजिए, कहां है अमेरिका जैसी चमचमाती सड़क सागर भोपाल का ये मार्ग है और जिस तरीके से यहाँ पर जो है सड़क पर जो गड़े हैं बहुत नुक्सान दाएक बहुत नुक्सान दाएक है लेकिन हालात बदलने हैं तो आपको भी अपने हिस्से के जम्यदारी उठानी होगी देना होगा हमारा साथ तब ही बनेगी सुरक्षत सफर की बाद निउस 18 की मोहिम के लिए राइसेंस से दिनेश यादाव की रिपोर्ट और यारो करें एक छोटे से ब्रिक्ष्ट